जय हिंद प्यारे विद्यार्थियों, आज के इस बेहद महत्वपूर्ण सेशन में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आप सभी ने pashudhan sahayak bharti 2022 का पेपर दिया, काफी अच्छे से तैयारी की, आपने आंसर मिलाए, आंसर की आई, कई कोचिंगों के आपने आंसर की मिलाए। अब आपके सवाल है कि ऑफिशियल की कब आएगी, कितना और इंतजार करना पड़ेगा, सर अनुमानित कट ऑफ क्या रह सकती है। देखिए, जब हम तैयारी करते हैं तो पेपर देने के बाद हमें एक सेफ स्कोर तक पहुंचना होता है और हमारा दिल की एक जिज्ञासा होती है कि सेफ स्कोर का पता कब लगेगा हमें। तो आप ही के द्वारा काफी स्टूडेंटों के कमेंट के माध्यम से हमने एक अनुमानित कट ऑफ तैयार की है और उस अनुमानित कट ऑफ को देखने के बाद आपको ऐसा लगेगा कि वास्तव में ही सर आपने एक अनुमानित और सटीक कट ऑफ तैयार की है। जब तक ऑफिशियल आंसर की नहीं आती है तब तक आप हमारी एक बार कट ऑफ जरूर देखिएगा और ऑफिशियल आंसर की आई जाएगी तब आपको बिल्कुल अच्छे से क्लियर हो जाएगा आपके सवालात क्या क्या है, कट ऑफ क्या रहेगी, इस बार कट ऑफ में क्या परिवर्तन होने वाला है। काफी बच्चों के सवाल थे, सर ये हमारे कुछ प्रश्न हैं, आप इनके जवाब दीजिएगा। मैं उन सभी प्रश्नों को इस वीडियो में आपके बीच लेकर उपस्थित हूँ। कट ऑफ क्या रहेगी, क्या जो पिछला pashudhan sahayak का जो पेपर हुआ था उसमें और इसकी कट ऑफ में क्या अप रहेगी या क्या डाउन रहेगी, इन सभी प्रश्नों की चर्चा करूंगा। 1/3 नेगेटिव मार्किंग, देखिए मैं आपको बता देता हूं, जो पहले जो लेबस का LSA का pashudhan sahayak का जो पेपर हुआ था उसमें क्या था कि जो नेगेटिव मार्किंग नहीं था। इस बार क्या हुआ है, 1/3 नेगेटिव मार्किंग है। देखिए अपने आप में नेगेटिव मार्किंग में बहुत बड़ा आंकड़ा है ये 1/3 का। इसका क्या असर पड़ने वाला है, क्या नेगेटिव मार्किंग आपको पीछे लेकर जाएगी या फिर नेगेटिव मार्किंग का क्या असर रहेगा, ये भी आपका एक प्रश्न था स्टूडेंट्स का। अब मैं बात करता हूं, देखिए जो पिछली vacancy थी उसकी तुलना में इसमें क्या है, सीटें भी कम है, नेगेटिव मार्किंग भी है। और अगला प्रश्न फिर आ गया स्टूडेंट्स का, सर पेपर का स्तर कठिन या सरल, हमें तो यही समझ में नहीं आ रहा। देखिए मैं आपको बता देता हूं, पेपर का स्तर 5 से 10 प्रश्न, कुछ ऐसे प्रश्न थे सब्जेक्ट के जो वाकई में एक स्तर मेंटेन करते हैं। बाकी क्या होता है कि जो ठीक था पेपर का लेवल, ऐसा कुछ हार्ड नहीं था, परंतु 5 से 10 प्रश्न ऐसे थे कि वास्तव में ही उनका लेवल था, बहुत हार्ड प्रश्न थे। बाकी ऐसा कोई दिक्कत नहीं है। अब हम बात करते हैं आपका अपना पसंदीदा प्रश्न था सर अनुमानित कट ऑफ। तो देखिए मैं आपके बीच अनुमानित कट ऑफ दिखा देता हूं। ये रही आपकी अनुमानित कट ऑफ।
यह है 120 प्रश्न थे, मैं आपको बता देता हूं 120 प्रश्न थे पेपर में, 1/3 नेगेटिव मार्किंग था और उन पेपर में आपने मिलाया नेगेटिव काटने के बाद जिस जिसके जिस कैटेगरी वाइज मैं बता रहा हूं वो बैठ रहे हैं, तो ये मानो कि आप सेफ स्कोर में हो, आप राजकीय सेवा में चयनित होने की संभावना रखते हो। हम दावा नहीं करते हैं क्योंकि यह आंकड़ा आप ही के द्वारा बताया गया है, ये सिर्फ अनुमानित है और अनुमानित आपके बीच में साझा कर रहा हूं। जनरल कैटेगरी से आप बिलोंग करते हो तो आपके 88 से 92 प्रश्न अगर बैठ रहे हैं, कितने? 88 से 92 प्रश्न आपके नेगेटिव काट के 120 में से बैठ रहे हैं, तो आप सेफ स्कोर में हो। जनरल कैटेगरी की महिलाएं 5 प्रश्न कम कर सकते हो, यानी 88 में 5 कम कर लो, इधर 92 में 5 कम कर लो, समझ गए ना। अब आगे देखिए ओबीसी की बात करूं, ओबीसी की मैं बात करूं 86 से 90 प्रश्न जिसके बैठ रहे हैं, महिलाएं 5 ऊपर नीचे कर लेना। एसटी कैटेगरी की बात करता हूं, एसटी कैटेगरी में जिसके 75 से 80 प्रश्न बैठ रहे हैं नेगेटिव काट के सेफ स्कोर में रहेगा। एससी कैटेगरी की बात करता हूं तो आपके 78 से 82 प्रश्न बैठ रहे हैं, तो आप एक बहुत ही सेफ स्कोर मेंटेन कर रहे हो। उसके बाद मैं बात करता हूं ईडब्ल्यूएस की, ईडब्ल्यूएस में 85 से 89 जिसके बैठ रहे हैं और एमबीसी में 80 से 85। ये स्कोर जिन जिन विद्यार्थियों के, जिन जिन प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर चुके, जिन्होंने एग्जाम दिया है उनके बैठ रहा है, तो आप बिल्कुल भी सेफ स्कोर में हो, आप किसी प्रकार की कोई चिंता ना करें, आपको किसी प्रकार की कोई टेंशन करने की जरूरत नहीं है। ये आंकड़ा अपने आप में बहुत सेफ है। क्यों है सेफ, हम ऐसा दावा क्यों कर रहे हैं? देखिए मैं मानता हूं सीटें कम है, पेपर का लेवल इतना भी हल्का नहीं था, परंतु नेगेटिव मार्किंग है 1/3 वाली, और क्या है कि स्टूडेंट्स इतना नेगेटिव के बारे में इतना अवेयर नहीं था, उसने क्या जानबूझ के 120 में से कई स्टूडेंट ऐसे थे जिन्होंने 115 तक टिका दिए, 115% कर दिए। जब पता लगा बैठ कितने रहे तो बोले सर 80 बैठ रहे हैं हमारे, तो बोला हमने ज्यादा कर दिया सर, और वो 1/3 बहुत नीचे ले आता है। तो इस वजह से ये कट ऑफ रह सकती है, ये सिर्फ अनुमानित कट ऑफ है। जब तक ऑफिशियल कट ऑफ नहीं आती है, ऑफिशियल कट ऑफ जैसे ही आएगी हम आपके बीच फिर लेकर आएंगे। तब तक आप हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए बगैर किसी घबराहट, क्योंकि आपने बिंदास होकर तैयारी की है, बिंदास होकर आप पेपर दिया है और बिंदास ही आपका रिजल्ट आएगा। ऐसी आशाएं और ऐसी शुभकामनाओं के साथ मैं आपसे विदा लेता हूं, फिर मिलता हूं अगले सेशन में। तब तक के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। जय हिंद, जय भारत।